हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Chetna. Chetna cooking and Vlogs में आपका स्वागत है। हम आज लाए हैं बहुत ही कम काजू से Kaju Roll की रेसिपी। बिना गैस जलाए हम इसको बनाएँगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए देखिए मैंने तीन चार चम्मच ये मिल्क पाउडर लिया है, एक कटोरी मैंने नारियल का बुरादा लिया है, सात आठ काजू लिए हैं और ये थोड़े से मैंने मखाना लिए हैं। मखाने को साफ़ करके मैंने ये एक कटोरी में ले लिए हैं, थोड़े से ही लिए हैं, ज़्यादा हमें मखाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए देखिए इसके लिए मैंने एक मिक्सी का जार लिया है। इसमें हमने जो सारी चीज़ें रखी हुई हैं, देखिए नारियल का बुरादा भी हम इसमें डाल देंगे, मिल्क पाउडर भी डाल देंगे इसी में, और इसी में हम देखिए जो मखाना हमने लिए हैं वो भी हम इसमें डाल देंगे और काजू भी हम इसमें डाल देंगे। बहुत ही कम काजू से हम इसको बनाकर तैयार करेंगे। ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है। और देखिए दो इलायची डाल दूँगी मैं, अगर इलायची पसंद नहीं करते तो आप ना डालें। और इसको हम पीस लेंगे। देखिए थोड़ा सा मैंने पीस लिया है। अब इसमें मैं दो बड़े चम्मच भरकर चीनी डालूँगी। मिल्क पाउडर पहले से थोड़ा सा मीठा होता है तो थोड़ा चीनी मैं कम डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से डाल लीजिए इसमें। और मिक्सी के जार को चला दीजिए। और देखिए हम फाइन इसका एक पाउडर बना लेंगे और हम बिना गैस जलाए बनाएँगे। एक बाउल लिया है मैंने, इसमें हमने जो मिक्सर बनाया है देखिए वो हम इसमें डाल देंगे। और देखिए इसी में डाल दीजिए और सारा हम डाल देंगे। जो हमने जितना भी पीसा है, आप जितना बनाना चाहते हैं उतना बना लीजिए। और मिक्सी में डालकर देखिए थोड़ा सा मैं दूध लूँगी, ये उबला हुआ दूध है, तीन चार चम्मच की ज़रूरत होगी, ज़्यादा हमें दूध इसमें नहीं डालना है। देखिए थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें दूध डालेंगे। देखिए अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे एक बार हाथों से। अगर आप हाथ से नहीं करना चाहते हो आप चम्मच की सहायता से भी कर सकते हैं। हाथ से थोड़ा सा अच्छे से मिक्स हो जाता है, इसलिए मैंने हाथ से इसको मिलाया है। देखिए चम्मच से चम्मच से डालिए, थोड़ा थोड़ा करके, इकट्ठा नहीं डालना है, एकदम से हमें डो की फॉर्म में इसको बनाना है। देखिए जैसे हम आटा लगाते हैं ना, वैसे ही हमें इसको बनाना है। देखिए हल्के हल्के हाथों से हम इसको मिक्स करते रहेंगे और थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे, इकट्ठा नहीं डालना है। जो हम मिठाई बनाना चाहते हैं, ज़्यादा दूध पड़ने से इसमें वो मिठाई हमारी एकदम से नहीं अच्छी बनेगी। देखिए अच्छे से हम मिक्स करेंगे, ये बहुत ही अच्छी और इंस्टेंट वाली मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। दिवाली आने वाली है तो आप इसको आराम से घर पर बना सकते हैं और बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही कम सामान से ये बनकर तैयार हो जाती है। हम इसको गैस को जलाने की भी ज़रूरत नहीं है हम इस मिठाई को बनाने के लिए। देखिए मैंने सारा मिक्स कर लिया है और अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे, थोड़ा हल्का सा घी लगाकर हाथ में, और अच्छे से हम इसको एक देखिए अच्छे से डो तैयार कर लेंगे। एकदम से चिकना डो हमें बनाना है इसका। देखिए मैं थोड़ा सा घी और लगा लूँगी हाथ में, एकदम से कितना बढ़िया देखिए डो बनकर तैयार बनके तैयार हो गया। इसको हम दो मिनट के लिए रख देते हैं एक साइड से। देखिए एकदम से सेट हो गया है अच्छे से। अब इसको हम एक बार हाथ से और करेंगे और देखिए अब इसको हम एक देखिए थोड़ा सा मैं घी ग्रीस कर लूँगी इसके और हाथों पर भी हम लगा लेंगे हल्का सा घी। और देखिए हमने जो डो बनाया था उसके हम देखिए छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेते हैं दो तीन। देखिए इसको हम लंबा लंबा करेंगे, फैलाएँगे हाथों से, अच्छे से फैला लीजिए। देखिए हम सारी ऐसे ही बना लेंगे, लंबे लंबे हमें बना के तैयार करने हैं सारे। देखिए तीन चार इस के रोल बनकर तैयार हो जाएँगे एकदम लंबे लंबे। ऐसे ही आप बना लीजिए। आप अगर मोटा ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो मोटा भी बना सकते हैं और पतला ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो पतला भी इसको बना सकते हैं। देखिए मैंने जितना डो तैयार किया था, देखिए इसके हम, हमारे चार रोल बनकर तैयार हो गए हैं। इसको हम हम रखेंगे। देखिए एक फॉइल पेपर की ज़रूरत और हमें इसमें अगर आपके पास फॉइल पेपर नहीं है तो आप इसको देखिए कोई पॉलीथीन में लपेट कर भी रख सकते हैं। मैंने ये यहाँ मेरे पास अभी फॉइल पेपर है तो मैं फॉइल पेपर में देखिए थोड़ा सा लंबा लंबा मैंने कट कर लिया फॉइल पेपर को। इसको हम सारे एक एक रोल को अलग अलग देखिए इसमें फोल्ड करके रख देंगे और हमें इसको फ्रिज में रखना है और अच्छे से सेट करके हम फ्रिज में इसको दस मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। देखिए सारे रोल मैंने फॉइल पेपर में कवर कर दिए अब इसको हम फ्रिज में रख देते हैं दस मिनट के लिए। एकदम से सेट हो जाएगा। देखिए दस मिनट हो गए हैं और अच्छे से ये देखिए काजू रोल बनकर तैयार हो गए हैं, एकदम से सेट हो गए हैं। सारे हम निकाल लेंगे फॉइल पेपर से देखिए और सारे हम निकाल के रख देंगे। फिर मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। एकदम बढ़िया और सॉफ्ट और एकदम बढ़िया खाने में लगेंगे ये। सॉफ्ट भी बन के तैयार होते हैं ये काजू रोल और बहुत ही कम सामान से बनकर तैयार होंगे। आप घर पर आसानी से इसको बना सकते हैं। दिवाली का टाइम है तो आप इसको झटपट से घर पर बनाइए और सबको खिलाइए। देखिए मैंने सारे निकाल के रख लिए हैं, आप ऐसे ही निकाल के रख लीजिए। देखिए कितने अच्छे दिखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। अब इनको हम सेट करेंगे। देखिए अब मैं चाकू की सहायता से इनको कट कर लूँगी। आप जितने बड़े या छोटे बना काटना चाहते हैं उतने काट लीजिए अपने हिसाब से, जैसे आप पसंद करें वैसे। देखिए मैं सारे कट कर लूँगी, अच्छे से कट हो रहे हैं, एकदम से सॉफ्ट बने हैं। देखिए सारे कट करके हम रख लेंगे इकट्ठे। फिर इनको हम थोड़ा सा देखिए साइड साइड से थोड़ा सा सेट करेंगे हम। देखिए उंगली से आप सेट कर दीजिए अच्छे से इनको एकदम से। देखिए कितने बढ़िया काजू रोल बनकर तैयार हो गए हैं, एकदम कलर भी कितना अच्छा आया है और दिखने में जितने अच्छे हैं ना खाने में उतने ही और भी टेस्टी हैं ये। देखिए सारे हम ऐसे ही सेट कर लेंगे। आप इसको झटपट से घर पर बना के बच्चों को खिला सकते हैं। जब मिठाई खाने का मन है तब आप इनको आराम से घर पर बनाइए और खाइए। ये खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती हैं। और देखिए ऐसे ही हम थोड़ा सा रोल करके इनको हाथों से सेट कर देंगे उंगलियों की सहायता से, तो एकदम बढ़िया बनेंगे। देखिए सारे सेट कर लिए हैं मैंने। अब आपको मैं देखिए एक साइड सारे मैंने सेट करके रख लिए हैं। अब मैं आपको एक प्लेट में सर्व करके दिखाती हूँ कितने अच्छे और बढ़िया लगे। आप इनके ऊपर अपनी पसंद के हिसाब से ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो वो ड्राई फ्रूट्स लगाइए और खाइए। आपके पास अगर चांदी का जो बर्क आता है वो भी आप इसमें लगा सकते हैं। मैंने थोड़ा सा पिस्ता लगा दिया है। ऐसे ही आप बनाइए, बहुत ही अच्छे लगते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को भी दबाएं। अगली वीडियो मिलूंगी मैं नई रेसिपी के साथ और कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको कैसी लगी ये रेसिपी। Thank you.